परे बताओ आप लोग इतनी लापरवाई करोंगे उसके बालों के नीचे क्या हो रहा है पता ही नहीं एक दिन में थोड़ी हुआ है आज मुझे आप बेज रहे हो कि अब पता चलाया पता है पिछली बार भी सक्वी सर्दीया में मैंने बाल कट वा दिये थे इसको दिखता ओ रही थी गंजा पन हो रहा था लेकिन ऐसा नहीं देखा अब मैंने होमियोपाथिक कुछ कुछ इलाज कराया कोई यहीं थी आसपास मेरे मौसम्यार में में वो कहत यहीं दिल्ली में अच्छा ऐसा है यह मेरे मैं अभी रोग का नाम नहीं कह सकता लेकिन जो इस तो सुराइसिस है इस लोगों में खतरनाक रोगों में से एक माला जाता है अच्छा क्या करूं गुविंजी मतलब मैं ऐसे आपको डराने के लिए मतलब मुझे जो देखने से दूर से देखने माभी से यह बताओ इसको तो इसको घंजा करा दिया कि इसका इलाज करा हूँ यह देखा अफिर वो ना क्या करते हैं मेरे को लगा बालों की प्रफ्लम है तो यह ना मेरे बाल बाल दालते हैं के बाल बड़ें बबालबिता। government मस्ता वाय मेरे बाल यह आप लिए गर चल जागा कोई लड़की थोडी है विलकुल बिलकुल थीक है हां अब इसने किया होगा बालों की इलाज करा रहा होगा और वह बालों के इलाज किरा थे उसमें केम कल वाली कोई चीज लग गई यह स्किन करों ले लिया नई इसने homeopathic ही use किया है गुमिन जी आजा तो इस तरह पर उच नहीं उस किया तो या तो शुरू से इतना रहता होगा जी सुरू से इतना हो रहा होगा क्योंकि इस कदर पूरे बाट एक दो जगा होना अलग बात है यह तो पूरा का पूरा सहर ही ऐसा हो रखा है हाँ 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 क्या तो कैसे करें उसका एक तो फोल को ना रिकॉर्डिंग पे डाल दो अच्छा डाल दी यह कर रोस कर रहे हूँ इस काल इस ना बिइंग रिकॉर्ड़ेद पांजी हो गया नारियल का तेल अच्छा दही ओके निम्बू फुलाया सुहागा अच्छा फुलायी फिटकिरी ओके और सुध गंदक अच्छा मात्रा जैसे एक दो चम्मज नारियल का तेल क्योंकि ठंड का मौसम है ठंड का मौसम है एक दो चम्मज दही ज्यादा नहीं उसफुलायी फिटकिरी और सुहागा अच्छा ठ statements रृष होती है इतनीadura का डटारिश होती है मैंने भी दकिर्टा शेद तो तीन चम्मच दही हो जाएगी दो तीन चम्मच नार्यल का तेल और एक चम्मच के आसपस निम्बू ठीक है इसको अच्छे से मिलाद जीगा तो लेप जैसा बन जाएगा लेप घोल बन जाएगा बालों में पूरे उपर लगाके आदे पौने घंटे बाद फिटकेरी वा में पानी के पत्ते पीच के उसको पानी में अबाल के रख दो लगा लेगा लगाने के बाद इसको धोके नहा लेगा अच्छा ठीक है ठीक है और अरंड का तेल निम्बू का रस अच्छा अनारियल का तेल यह तीनों बरावर मिला के रखेगा और नहाने के बाद यही तेल बालों में लगाना चाहे बहले ज्यादा ना लगाए लेकिन एक उपर से लेयर देनी है चिकनाई की अच्छा ठीक है निम्बू की बज़े से हलकी सी इसको खुझ लाओ आजेगी पता है निम्बू जब लग त्रे कम कर देना जुब करम पर दो आधना का नाम मैं लिख के भेज दुड़ूंगा पर इसको कर आई है और चीछा कोई साबन नहाने कोई साबन पर बेसन से सो स defending है और क्या मोलते हैं आमला पानी में रात को एक डिड़कप पानी में तुबह उसको धोले ठीक है और ऐसे भी गोरा है क्या करना साबन लगा के साबन का खर्च है बर्वाद गोरे लोग क्यों साबन पर पैसे खर्च करते हैं बद्बू अटाने के लिए बद्बू अटाने के लिए तो ऐसी सेंट आता है मामनों बद्बू सेंट भाग जाएगे वह बट्विंटन में खेलता है पूरी टीशेट गंदी करके आता है एक्दम भी फिर नाता है यह आप कीजिए और मेरे को यह पांच छे दिन बाद दुबाना सर की फोटो भेजिये जारा ठीक है जी ठीक है अब होमेपाइट की दवाई भी नहीं दे रहा है तो में पांच छे दिन बाद अच्छा ठीक है तो कि अगर यह फंगल्स हुआ तो आपने जैसे का ना कि सर्थियों के मौसम में जाता है तो कई रचान, ब distinguished से कम ज्यादा होता है ठीक है अगर गर्मी से ठीक होने वाले जो स्कीन के रोग होंगे तो क्या होगा कि गर्मियों में होगा ही नहीं जिसको पानी लगके जलन होती हो पानी लगके खुझली होता हो तो उसको जैसी पर साथ आएगा उसको खुझली होगी बिल्कुल बिल्कु वैरब सर्द्अ करूँ लगता है तो तो अच्छा होता है मेरे वैसे मौसम विहार में बोला था है जो पिले लगा के है सब्सक्राइब कर दो नापने काम पर एमजोन में कर रहा पर थे लेकर किरना परणा सब्सक्राइब करो बंदे बातंग दिदी काली मयूर 3x काली सल्फ 3x नेट्रम मयूर 3x ये तीनों की चार चार गोली आधे कप गुंभूने पानी में घोल के हर चार चार घंटे पे तीन दिन तक दो तीन दिन तक और जो पहला घर की चीज़े बताई है और जोन जुए सफाई कर दो हें गारा के भी नार्यल तेल निंबू गंदख फिटकी री सुहागा। गरस यह मिला कर उसको लगा दो नमस्ते बहिया दो दिन एक साथ किया मतलब एक तो पर भी किया थाो आपने जैसे लिफ लगाने के लिए बोला था और एक गल दूब़ा है कर दिया था और वैसे इसने तो बाल पानी उसके बाद उससे दोया और उसके बाद कैस्टर ओयल और नारियल तेल और निम्बू का थोड़ा हलका सा लेयर लगाई तो आज तो बिल्कुल ठीक सा लग रहा है तो क्या मैं इसको एक यां दो दिन ग्याप दूँ बंदे मात विदी कैसे ना बढ़िया खुष हो गया बेटा हम उसको काफी रिलीफ है वो केता है कुछ भी निये खुझी बजली है दो देने इसको लगवाए गुविन जी उसको रात शाम को आता है ना ओफिस से लगा देता है तो बंदे बाद अपना जो जो काम कुम करके फ या नहीं लगाती रहो भी नहीं लगाती रहो कम सुन तीस दिन लगा दो ठीक है देखने के लिए गए गए पूरी जिंदगी पड़ी है ठीक है एकदम जड़ से चला जाए ना गोविन जी बस वो जुरूरी है ना और जाएगा जाएगा तो क्यों कि मुझे ता देखिए یہ लाओ जाएपनी वाली फोटो देखो और आज वाली फोटो देखो कोई क्या ही नी सकता किसको कोई सर में कोई रोग लगा था बिलकुल है यह रात को इसने वही लेयर लगाई है अब देखुश पुपाई बिल्कुल चलागी ओफिस आज तो छुट्टी होगी नहीं आज चुट्टी है बात कराना हाँ जी एक मुझे अलो बंदे मातरम बाबू बंदे मातरम जी और मजारा देशी उपाय करके कंपनियों की क्रीम से तो अच्छी है ना अइससे आपनी लगाते आपके बहुत सारे दोस्तों होंगे अजे आप ठीक हो जाओगे आपके बच्चे का भी होगा तो मैं चल ठीक है घर की चीज़े भी कर लेते हैं कितना दवाईयां खाएंगे कितना पैकिंग का माल लेंगे अजे सर और सब बढ़िया ठीक है करो इसको अराम से आप खुजली जो ने कितनी खुजली बेगरा खुजली मतलब कभी को आरी होती है दिन में एक यह दो बारी वैसे तो कुछ नहीं है बट हो में पहते कि दवाईयां भी लेनी शुरू नहीं किया है यही जो लाइक का दार हो कोई बाद ने दवाईयां मंगा ले ना क्योंकि थोड़ा अगर यह नहीं मंगाना तो कोई बाद ने आप इसको करो लगातार कम से एक महीने तक कर लो हाँ जी हाँ ठीक है एक महीने तक आँख बंद कर कर लो हाँ जी वो जो बाल हो कटवाल हुए पर अभी नहीं रहने तो वैसे जासर है कौनसा बाल बाल अभी अभी तो छोटे अभी तो लग रहे हैं जब ऐसे लगे कि हाँ बाल ज़्यादा बढ़ा लगाने में दिक्कत हो रही है तो फिर एक बार और उतरवा लेना तो आप देख लेना दस दिन में उतरवाओ, पंडर दिन में तो अपने हिसाब से देख लेना, ठीक है? अभी तो छोटे-छोटे है, अभी लगाने में तो बन रहा है राम से, आजी, आजी. और नहीं भी उतरवाओ गे, तो असे मम्मी का लेप भी तो ज्यादा खतम होगा, आजी, आजी. जालो, ठीक भाव जो के सब्सक्राइब